अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। तो आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं exercise 1.3 का Question no 6। तो मेरे पास ये class 9th mathematics की बुक है साइंस ग्रुप की, और उसका ये Chapter 1 चल रहा है। मैंने इस चैप्टर के नेम से एक सेपरेट playlist बना दी है, उसका लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है ताकि आपको इस चैप्टर से रिलेटेड तमाम सॉल्यूशंस एक ही जगह पर इसी playlist में मिल सकें। इसके अलावा आपको डिस्क्रिप्शन में मेरे सोशल अकाउंट के लिंक भी मिल जाएंगे, आप इन्हीं अकाउंट्स के थ्रू, इन्हीं लिंक्स के थ्रू अपने क्वेश्चंस को, सजेशंस को मुझ तक भी पहुंचा सकते हैं। तो आइए स्टार्ट कर लेते हैं Question no 6 को। Question no 6 को मैंने नीचे नोट डाउन कर लिया है, वहीं से इसको रीड करते हैं, समझते हैं और सॉल्व करना शुरू करते हैं। तो अब आपको सामने स्क्रीन पर Question no 6 की स्टेटमेंट लिखी हुई नजर आ रही है, मैं इसको रीड कर देता हूं। यहाँ पर आपको दो Matrices गिवन है, आप देख सकते हैं स्टार्ट में लिखा हुआ है if matrix A is equal to this. यहाँ पे ये एक मैट्रिक्स गिवन है जिसका नाम ए है, और अगर आप इसकी एंट्रीज को रो वाइज पढ़ें तो वो है वन, माइनस टू, थ्री और फोर। और एक मैट्रिक्स बी गिवन है जिसकी एंट्रीज हैं जीरो, सेवन, माइनस थ्री और एट। ये मैंने रो वाइज एंट्रीज को पढ़ दिया है। तो यहाँ पर दो Matrices आपको स्टार्ट में बता दी गई हैं, एक मैट्रिक्स ए और एक एक मैट्रिक्स बी। आपसे कहा जा रहा है फाइंड करके दिखाएं, दो पार्ट्स आपने करने हैं। पहले पार्ट में आपने फाइंड आउट क्या करना है, three A minus two B, यानी three A minus two B किस मैट्रिक्स के इक्वल होगा ये आपने फाइंड आउट करके दिखाना है। और दूसरे पार्ट में आपने फाइंड आउट करना है two A transpose minus three B transpose किस मैट्रिक्स के इक्वल आएगा, ये भी आपने फाइंड आउट करके दिखाना है। अब यहाँ पे ए और बी के ऊपर टी लगा हुआ है जिसका मतलब ट्रांसपोज है, हम इसको ट्रांसपोज पढ़ते हैं और आप लोगों को ट्रांसपोज निकालना आता होगा, मैं ये चीज़ें बता भी चुका हूँ। ट्रांसपोज निकालने का मतलब होता है किसी भी मैट्रिक्स की अगर रोज़ हैं उनको कॉलम्स में लिख दें, या फिर कॉलम्स हैं तो उनको रोज़ में लिख दें, यानी रोज़ को या तो कॉलम बना दें या कॉलम्स को रोज़ बना दें, इन दोनों में से कोई एक काम एक वक्त में कर दें तो वो उस मैट्रिक्स का ट्रांसपोज हो जाता है। तो आपने यहाँ पर इन दोनों पार्ट्स को सेपरेटली सॉल्व करके दिखाना है। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं पार्ट नंबर 1 को। तो पार्ट नंबर 1 में लिखा हुआ है 3 times of A matrix minus 2 times of B matrix. ये ए और बी मैट्रिक्स हैं और बाहर 3 और 2 जो है वो जस्ट एक स्केलर्स हैं, यानी आप कह लें एक नंबर्स हैं। तो आपने क्या करना है इन क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए, जो ये नंबर्स लिखे हुए हैं इनको आपने वैसे ही नोट डाउन कर लेना है, यानी 3 को आप वैसे ही नोट डाउन कर लेंगे और इस ए की जगह पर ऊपर से ए मैट्रिक्स को लिखना है। तो देखें यहाँ पे ए लिखा हुआ है और ऊपर ए मैट्रिक्स गिवन है, उसकी एंट्रीज क्या है रो वाइज अगर पढ़ूँ वन, माइनस टू, थ्री और फोर। तो आपने सेम टू सेम इस ए मैट्रिक्स को इस ए की जगह पे लिख देना है। तो मैं यहाँ पे लिख दूंगा वन, माइनस टू, थ्री और फोर। तो मैंने ए की जगह पर ए मैट्रिक्स लिख दिया और बाकी तमाम चीज़ें देखिए मैंने वैसे ही रहने दी हैं, यानी 3 को साथ वैसे ही लिखे रहने दिए। आगे माइनस का साइन है, आप माइनस का साइन लगाएं। अब 2 आ रहा है, आप भी 2 लिखें। अब आगे 2 के आगे बी लिखा हुआ है तो बी की जगह पे बी मैट्रिक्स आएगा, ऊपर बी मैट्रिक्स भी गिवन है, ऊपर से बी मैट्रिक्स उतार के नीचे लिख लें जो कि है 0, 7, माइनस थ्री और एट। तो ये मैंने ऊपर से बी मैट्रिक्स उतार के बी की जगह पे लिख लिया। अब इसको फर्दर सॉल्व करते हैं। तो आपको ये चीज़ें मैं बता चुका हूँ, जब भी किसी मैट्रिक्स के बाहर कोई नंबर इस तरह लिखा हो जो कि उससे एक तरह का मल्टीप्लाई हो रहा होता है, तो इसका मतलब यही होता है कि आपने उस नंबर को मैट्रिक्स के अंदर लिखी हुई तमाम एंट्रीज से सेपरेटली मल्टीप्लाई करना है। यानी किसी भी मैट्रिक्स के बाहर इस तरह नंबर लिखा हुआ है तो इसका मतलब है आपने इस नंबर को मैट्रिक्स के अंदर जो एंट्रीज लिखी हुई हैं तो उन एंट्रीज के साथ सेपरेटली अलग अलग आप कह रहे हैं मल्टीप्लाई करना है। यानी ये थ्री इस वन से भी मल्टीप्लाई होगा, माइनस टू से भी होगा, थ्री से भी होगा और फोर से भी होगा। तो हम इसको आगे करते हैं। तो जब आप इस थ्री को वन से मल्टीप्लाई करेंगे, थ्री वन टाइम्स कितना हो जाएगा थ्री, तो आप यहाँ पे थ्री लिख देंगे। जब इसी थ्री को नेगेटिव टू से मल्टीप्लाई करेंगे, थ्री नेगेटिव टू टाइम्स होता है नेगेटिव सिक्स, आप नेगेटिव सिक्स लिख देंगे। अब इसी थ्री को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो आ जाएगा नाइन, और इस थ्री को फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपके पास आ जाएगा ट्वेल्व। तो आपने बाहर लिखे हुए थ्री को अंदर लिखी हुई तमाम एंट्रीज से मल्टीप्लाई कर दिया और यहाँ पे आपके पास ये न्यू मैट्रिक्स एक तरह का बन गया। अब आगे भी आपने ऐसे करना है, माइनस का साइन वैसे ही उतारना है। यहाँ पे टू लिखा हुआ है इस मैट्रिक्स के बाहर, तो इसका मतलब है इस टू को अंदर लिखी हुई तमाम एंट्रीज से आपने मल्टीप्लाई करना है। तो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपने जीरो से मल्टीप्लाई करना है, टू जीरो टाइम्स कितना होता है जीरो। अब इस टू को सेवन से मल्टीप्लाई करना है, टू सेवन टाइम्स कितना होता है फोर्टीन। अब इस टू को नेगेटिव थ्री से मल्टीप्लाई करना है, टू को नेगेटिव थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे कितना आएगा नेगेटिव सिक्स, और टू को एट से मल्टीप्लाई करना है, टू एट टाइम्स कितना होता है सिक्सटीन, और यहाँ पे ये ब्रैकेट्स क्लोज। तो आपने ये जो नंबर्स लिखे हुए थे इनको अंदर लिखी हुई एंट्रीज से मल्टीप्लाई करके लिख दिया और अब आपके दो न्यू मैट्रिक्स बन चुके हैं। अब देखिए इन दोनों Matrices के दरमियान जो है माइनस का साइन है, यानी आपने दोनों मैट्रिक्स को एक तरह का सब्ट्रैक्ट करना है। और जब भी Matrices को ऐड करना हो या सब्ट्रैक्ट करना हो, हम ये देखते हैं कि इनका ऑर्डर क्या है, क्योंकि अगर इन दोनों के ऑर्डर सेम होंगे तभी हम इनको ऐड और सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं। ऑर्डर का मतलब इनकी रोज़ और कॉलम की तादाद एक जैसी होनी चाहिए। तो पहला वाला जो मैट्रिक्स है इसमें भी दो रोज़ और दो कॉलम है, दूसरे वाले मैट्रिक्स में भी दो रोज़ दो कॉलम है, इसका मतलब इनको ऐड और सब्ट्रैक्ट किया जा सकता है। अब सब्ट्रैक्ट करने का मेथड क्या होता है, मैं यहाँ पे ब्रैकेट्स लगाऊंगा। तो सब्ट्रैक्ट करने का मेथड ये होता है कि कॉरस्पॉन्डिंग एंट्रीज को ऐड और सब्ट्रैक्ट किया जाता है। जैसे यहाँ पे अगर आप फर्स्ट एंट्री चूज करेंगे तो वहाँ से भी दूसरे मैट्रिक्स में भी फर्स्ट एंट्री चूज करेंगे, यानी फर्स्ट को फर्स्ट में से माइनस करना है। तो आपने भी थ्री को थ्री में से माइनस करना है क्या जीरो, तो आप यहाँ पे लिखेंगे थ्री माइनस जीरो। अब इस तरह ही आपने करना है, इसी पैटर्न पे चलना है। यहाँ पे सेकंड एंट्री है तो वहाँ से भी सेकंड पिक करनी है। तो यहाँ पे नेगेटिव सिक्स है तो यानी आप कह रहे हैं नेगेटिव सिक्स में से माइनस होगा फोर्टीन, तो आप लिखेंगे पहले नेगेटिव सिक्स, थोड़ी स्पेस डालकर नेगेटिव सिक्स और बीच में ये माइनस का साइन और वहाँ से दूसरी एंट्री यानी फोर्टीन। अब इसी तरीके से नीचे आ जाते हैं क्योंकि नेगेटिव सिक्स के बाद नेक्स्ट एंट्री यहाँ पे नीचे नाइन है, तो इधर भी ऐसे करेंगे, यहाँ से थर्ड एंट्री पिक करेंगे तो वहाँ से भी थर्ड एंट्री पिक करेंगे, यानी आप नाइन में से सब्ट्रैक्ट कर देंगे, माइनस कर देंगे क्या नेगेटिव सिक्स। अब दो साइंस आगे पीछे आ गए हैं तो एक जगह पे राउंड ब्रैकेट्स लगा लेना ज़्यादा बेहतर है, तो मैं नेगेटिव सिक्स को इस तरह राउंड ब्रैकेट्स में लिख रहा हूँ। तो अब आगे लास्ट वाले एंट्री की बारी, वो है ट्वेल्व। तो ट्वेल्व को भी आप यहाँ से लास्ट एंट्री से माइनस करेंगे तो आप लिखेंगे पहले ट्वेल्व, बीच में माइनस का साइन वैसे ही और वहाँ से आ जाएगा सिक्सटीन। अब आप इसको फर्दर सॉल्व कर लें तो हमारे पास आंसर आ जाएगा इसका। तो आप कह लें थ्री माइनस जीरो कितना होता है, वो होता है थ्री, माइनस माइनस प्लस होता है, फोर्टीन में सिक्स ऐड करेंगे आपको पता है ट्वेंटी आता है, और साइन बड़ी वैल्यू का फोर्टीन के पीछे नेगेटिव साइन है तो यहाँ पे माइनस आ जाएगा। आपके पास कैलकुलेटर्स हैं, आप कैलकुलेटर से कर सकते हैं। यहाँ पे माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस, यानी जब ब्रैकेट्स ओपन करेंगे तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस, तो नाइन प्लस आपको सिक्स करना पड़ेगा, ठीक है। तो नाइन प्लस सिक्स कितना होता है आपके पास, ये होता है आपके पास फिफ्टीन, तो आप यहाँ पे लिख देंगे फिफ्टीन। आगे आप देखें यहाँ पे 12 माइनस सिक्सटीन है, छोटी वैल्यू में से बड़ी वैल्यू माइनस हो रही है, 12 माइनस सिक्सटीन कितना होता है, माइनस फोर। तो यहाँ पे आपके पास आ जाएगा माइनस फोर। इसका मतलब हमारे पास फर्स्ट पार्ट का आंसर आ गया, ये न्यू मैट्रिक्स, यही हमने फाइंड आउट करके दिखाना था। और इसकी एंट्रीज क्या है, अगर मैं रो वाइज पढ़ूँ थ्री माइनस ट्वेंटी, फिफ्टीन और माइनस फोर। तो यहाँ पर हमारा ये फर्स्ट पार्ट खत्म हुआ। अब करते हैं इसका सेकेंड पार्ट। तो अब हम इसका पार्ट नंबर टू कर लेते हैं। पार्ट नंबर टू मैंने सेपरेटली यहाँ पर दोबारा से लिख दिया है ताकि हमारे लिए आसानी हो। तो यहाँ पे लिखा हुआ है two A transpose minus three B transpose. तो बेसिकली आपको यहाँ पर ए ट्रांसपोज और बी ट्रांसपोज निकालना पड़ेगा, क्योंकि क्वेश्चन के अंदर जस्ट ए मैट्रिक्स और बी मैट्रिक्स गिवन है, उनके ट्रांसपोज नहीं गिवन। तो जब तक आप ट्रांसपोज नहीं निकालेंगे आप इस पूरी चीज़ को जो है एक तरह का सॉल्व नहीं कर सकते। तो इसलिए हमें पहले ए ट्रांसपोज चाहिए होगा, बी ट्रांसपोज चाहिए होगा। जब हमारे पास ए ट्रांसपोज और बी ट्रांसपोज आ जाएगा तब हम ए ट्रांसपोज की जगह पे ए ट्रांसपोज रख सकेंगे और बी ट्रांसपोज की जगह पे बी ट्रांसपोज रख सकेंगे और इस सारी चीज़ को ईजिली हैंडल कर सकेंगे। तो इसलिए पहला टारगेट हमारा ये है कि हम ए ट्रांसपोज निकाल लें। तो ए ट्रांसपोज किससे निकलेगा, ए वाले मैट्रिक्स से। तो मैं सबसे पहले ए मैट्रिक्स को यहाँ पे लिखता हूँ। तो ए मैट्रिक्स है मेरे पास, मैं रो वाइज एंट्रीज को पढ़ रहा हूँ, वन माइनस टू थ्री और फोर। तो आपने इस मैट्रिक्स का पहले ट्रांसपोज निकालना है। तो किसी भी मैट्रिक्स का ट्रांसपोज निकालना हो, जो उसका नाम होता है उसके ऊपर स्मॉल टी लिखते हैं, जिसका मतलब है आप इसका ट्रांसपोज ले रहे हैं या आपने इसका ट्रांसपोज लिया है। और ट्रांसपोज लेने का तरीका क्या होता है कि या तो रोज को कॉलम में बदल दें या कॉलम को रोज में बदल दें, दोनों में से कोई एक काम करना होता है, उसी से आपके पास मैट्रिक्स का ट्रांसपोज आ जाता है। जैसे मैं क्या करता हूँ आपको समझाने के लिए, यहाँ पे जो ये पहली रो है इसको भी कॉलम की फॉर्म में लिख देता हूँ, यानी ये रो है वन माइनस टू, इसको मैं कॉलम की फॉर्म में लिख देता हूँ वन माइनस टू। और जो दूसरी रो है थ्री और फोर, इसको भी मैं कॉलम में लिख देता हूँ थ्री और फोर। तो देखिए मैंने इस मैट्रिक्स का ट्रांसपोज ले लिया। तो या तो रोज को कॉलम बना लिया करें या कॉलम को रोज बना लिया करें, दोनों में से कोई एक काम एक वक्त कर लिया करें तो उससे उस मैट्रिक्स का ट्रांसपोज आ जाता है। अब इसी तरीके से बी ट्रांसपोज भी निकाल लेता हूँ, उसके लिए मुझे बी मैट्रिक्स लिखना पड़ेगा। तो बी मैट्रिक्स ऊपर गिवन है, इसकी एंट्रीज है रो वाइज जीरो सेवन नेगेटिव थ्री और एट। अब आपने इसका भी ट्रांसपोज निकालना है, तो यहाँ पे इसका ट्रांसपोज भी निकाल लेते हैं, क्योंकि बी का ट्रांसपोज निकालना है तो बी के ऊपर स्मॉल टी आएगा। और यहाँ पे भी मैं ऐसे ही करूँगा कि रोज़ को किस में बदल दूंगा, कॉलम में। आप कॉलम को रोज़ में भी बदल सकते हैं, उससे भी ट्रांसपोज ही आ जाएगा। तो पहली रो में जो एंट्री थी वो थी जीरो और सेवन, इसको कॉलम फॉर्म में लिख देता हूँ इस तरीके से। और दूसरी रो की जो एंट्रीज थी वो थी माइनस थ्री और एट, इसको भी कॉलम फॉर्म में लिख देता हूँ इस तरीके से। तो ये हमारे पास बी मैट्रिक्स का भी ट्रांसपोज आ गया। अब देखें ए ट्रांसपोज भी आ गया, बी ट्रांसपोज भी आ गया। अब आप पार्ट नंबर टू को बड़े इजीली कर सकते हैं। तो मैं पार्ट नंबर टू क्या था, पार्ट नंबर टू था two times of A transpose minus three times of B transpose. ठीक है, आप इसको मैं टू टाइम्स जस्ट पढ़ रहा हूँ समझाने के लिए, आप इसको simple two A transpose minus three B transpose भी पढ़ सकते हैं। यहाँ पे अब मैं इसको सॉल्व करने जा रहा हूँ। तो देखें आपने अब इसमें जस्ट ए ट्रांसपोज की जगह पे ए ट्रांसपोज लिखना पुट कर देना है, बी ट्रांसपोज की जगह पे जो बी ट्रांसपोज वाला मैट्रिक्स है वो पुट कर देना है। तो बाकी सारी चीज़ें आपने as it is note down कर लेनी है, यानी टू वैसे का वैसे ही आ जाएगा, ए ट्रांसपोज की जगह पे ऊपर जो आपने ए ट्रांसपोज निकाला है इसको एज it is लिख लें। तो ये मैट्रिक्स है, इसकी रो वाइज एंट्रीज हैं वन थ्री माइनस टू और फोर, यहाँ पे ब्रैकेट क्लोज, आगे माइनस का साइन है, आप भी माइनस का साइन डालें, उसके बाद थ्री है, आप भी थ्री लिखें, आगे बी ट्रांसपोज है तो ऊपर जो बी ट्रांसपोज वाला मैट्रिक्स है उसको इसके आगे लिख दें, यानी ज़ीरो माइनस थ्री सेवन और एट, और ब्रैकेट को क्या कर दें, क्लोज। अब इसको फर्दर सॉल्व कर लेते हैं। तो आपको अभी ऊपर भी बता चुका हूँ, जब भी किसी मैट्रिक्स के बाहर इस तरह कोई नंबर लिखा हो तो उसका मतलब है वो नंबर अंदर लिखी हुई तमाम एंट्री से सेपरेटली मल्टीप्लाई होगा। तो आपने यही करना है, इस टू को अंदर लिखी हुई तमाम एंट्री से मल्टीप्लाई करना है। तो पहले वन से करेंगे, टू वन टाइम्स टू होता है, फिर थ्री से टू थ्री टाइम्स सिक्स होता है, फिर टू को नेगेटिव टू से टू नेगेटिव टू टाइम्स करेंगे नेगेटिव फोर होता है, टू को फोर से टू फोर टाइम्स एट होता है, और यहाँ पे ब्रैकेट को क्लोज कर देंगे, माइनस का साइन वैसे ही। अब थ्री की बारी, थ्री को भी इधर, ये भी बाहर आप देखें मैट्रिक्स के बाहर एक नंबर लिखा हुआ है इसका थ्री, इसको भी आपने अंदर लिखी हुई तमाम एंट्री से मल्टीप्लाई कर देना है। तो थ्री को सबसे पहले जीरो से करेंगे, थ्री जीरो टाइम्स जीरो, थ्री को नेगेटिव थ्री से करेंगे, थ्री नेगेटिव थ्री टाइम्स यानी नेगेटिव नाइन, फिर थ्री को सेवन से करेंगे, थ्री सेवन टाइम्स ट्वेंटी वन, और फिर थ्री को एट से करेंगे, थ्री एट टाइम्स ट्वेंटी फोर। यहाँ पर ये दो न्यू Matrices हमारे पास बन गए इन नंबर्स को अंदर लिखी हुई एंट्री से मल्टीप्लाई करवाने के बाद। अब देखिए दोनों मैट्रिक्स के दरमियान माइनस का साइन है, यानी दोनों सब्ट्रैक्ट हो रहे हैं, और सिर्फ उन्हीं Matrices को ऐड या सब्ट्रैक्ट किया जा सकता है जिनका ऑर्डर सेम हो, यानी उन दोनों मैट्रिक्स के रोज और कॉलम्स की तादाद एक जैसी हो। तो पहला जो मैट्रिक्स है उसकी भी, उसके अंदर भी दो रोज दो कॉलम है, दूसरे में भी दो रोज दो कॉलम है, दोनों का ऑर्डर बिल्कुल सेम है, इसका मतलब इनको ऐड सब्ट्रैक्ट किया जा सकता है। अब तरीका क्या होगा, तरीका होगा कॉरस्पॉन्डिंग एंट्रीज को ऐड और सब्ट्रैक्ट करते हैं, यानी यहाँ से फर्स्ट एंट्री लेंगे तो वहाँ से भी फर्स्ट एंट्री को पिक करेंगे, तो ये सब्ट्रैक्ट हो रहा है तो यहाँ से इसका मतलब है फर्स्ट एंट्री में से वहाँ की फर्स्ट एंट्री सब्ट्रैक्ट होगी, यानी पहले आप टू लिखेंगे, उसमें से माइनस कर देंगे वहाँ से फर्स्ट एंट्री जीरो, फिर आप सिक्स लिखेंगे थोड़ी स्पेस डालकर, जिस तरह मैंने भी स्पेस ली है यहाँ पर, सिक्स में से आप सब्ट्रैक्ट करेंगे वहाँ से सेकंड एंट्री जो कि नेगेटिव नाइन है, क्योंकि एक माइनस का साइन तो वैसे ही आना है और एक नाइन के पीछे है, तो दो साइंस आगे पीछे आ रहे हैं, तो यहाँ पे ब्रैकेट्स का यूज़ करेंगे, यानी नेगेटिव नाइन को ब्रैकेट्स में लिख लेंगे ताकि ज़्यादा चीज़ें बेहतर हो जाएँ। अब नीचे आ जाते हैं यहाँ पर, तो यहाँ पे नेगेटिव फोर है, ये थर्ड एंट्री है, उसको थर्ड एंट्री वाले लिहाज से हम सब्ट्रैक्ट करेंगे, तो यहाँ पे नेगेटिव फोर लिखेंगे, बीच में माइनस का साइन वैसे ही और आगे ट्वेंटी वन वैसे का वैसे ही, और फोर्थ एंट्री को फोर्थ एंट्री से सब्ट्रैक्ट करेंगे तो यहाँ पे लिखेंगे एट, बीच में माइनस का साइन वैसे ही और वहाँ पे जो ट्वेंटी फोर लिखा हुआ है वो वैसे का वैसे। अब इसको फर्दर सॉल्व कर लेते हैं तो हमारे पास इसका फाइनल फॉर्म आ जाएगी इस मैट्रिक्स की। तो टू माइनस जीरो कितना होता है, वो तो होता है टू। अब देखिए सिक्स माइनस माइनस नाइन लिखा हुआ है, जब आप ब्रैकेट्स को ओपन करेंगे तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस, तो यहाँ पे आपके पास क्या हो जाएगा सिक्स प्लस नाइन, और सिक्स प्लस नाइन होता है फिफ्टीन, तो आप यहाँ पे लिखेंगे फिफ्टीन। यहाँ पे माइनस फोर और माइनस ट्वेंटी वन है, माइनस माइनस प्लस होता है, ट्वेंटी वन में फोर ऐड कर दें ट्वेंटी फाइव आता है, और साइन बड़ी वैल्यू का लगा दें तो ट्वेंटी वन के पीछे नेगेटिव का साइन है तो यहाँ पे आ जाएगा माइनस ट्वेंटी फाइव। आगे आप देखें यहाँ पे एट माइनस ट्वेंटी फोर है, ये भी प्लस माइनस माइनस है, ट्वेंटी फोर में से एट माइनस कर दें तो सिक्सटीन आएगा और साइन बड़ी वैल्यू का लगा दें तो 24 बड़ी वैल्यू है, उसके पीछे माइनस है तो आप भी माइनस का लगा देंगे। तो इसका मतलब हमारे पास सेकंड पार्ट का आंसर आ गया ये वाला मैट्रिक्स, जिसकी अगर मैं एंट्रीज को पढ़ूँ रो वाइज तो वो लिखी हुई है टू फिफ्टीन माइनस ट्वेंटी फाइव और माइनस सिक्सटीन। तो यही हमने फाइंड आउट करके दिखाना था। तो उम्मीद है मुझे आपको ये दोनों पार्ट समझ आए होंगे। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो से मिलेंगे बाकी सॉल्यूशंस के साथ।